नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह में नॉन agri कमोडिटीज़ यानी बुलियन, basemetals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में आ, किस तरह से price ट्रेडिंग हो सकती है। आ, तो हमने देखा कि पिछले हफ्ते में यूएस से सीपीआई यानी कंज्यूमर price इन्फ्लेशन जो एक महंगाई की दर को इंडिकेट करता है, उसका डेटा आने के बाद में हमने बुलियन कॉम्प्लेक्स यानी gold और silver में ज़बरदस्त तेज़ी आते हुए देखी और करीबन चार से पाँच महीनों की ऊंचाई पे फ़िलहाल gold को ट्रेड होते हुए देखा है और वीकली क्लोजिंग भी उनचास हज़ार के ऊपर देने में कामयाब हुआ है। वहीं पर सड़सठ हज़ार के ऊपर हमने चांदी का क्लोज आते हुए देखा है। वहीं अगर हम स्पॉट gold की बात करें तो अठारह सौ पैंसठ डॉलर के करीब की क्लोजिंग आई है और जो चांदी है वो करीबन 25.3 डॉलर्स के आसपास क्लोजिंग देने में कामयाब हुई है। तो इसके साथ ही हमने देखा कि जो हमने पिछले काफ़ी हफ्तों में एक सलाह दी थी कि बाय ऑन डिप की रणनीति अपना के चलना चाहिए और जैसे ही 1830 डॉलर के ऊपर प्राइसेस निकलेंगी हमें बड़ी तेज़ी दिखाई दे सकती है। तो फिलहाल हमने बाज़ार को वैसा ही बिहेव करते हुए देखा है। उसका एक कारण ये है कि महंगाई दर जब बढ़ती है या उसकी उम्मीद होती है बढ़ने की, तो gold को बाय किया जा सकता है क्योंकि gold को एक इन्फ्लेशन हेज कहा जाता है, यानी महंगाई दर जब बढ़े तो उसके साथ ही gold के प्राइसेस बढ़ने की उम्मीद होती है because एक सेफ हेवन की तरह gold को लिया जाता है। और इतने सालों का हिस्ट्री है, इनफैक्ट हज़ारों सालों की हिस्ट्री कहें या पिछले 40-50 साल से भी जब से फ्यूचर्स ट्रेडिंग आई है हमने देखा है कि जितनी इन्फ्लेशन रेट होती है कम से कम उतना रिटर्न gold देने में कामयाब ज़रूर होता है। साथ ही gold में जब बाइंग आती है तो चांदी में भी हमें सिमिलर बाइंग देखने मिलती है। तो यही चीज़ पिछले हफ्ते भी हमने देखी और gold ने करीबन जून से आ, जून के बाद पहली बार 1850 डॉलर के ऊपर ट्रेड करके दिखाया है और वहाँ पर क्लोजिंग देने में भी कामयाब हुआ है। तो आगे क्या रुझान रहेगा इसकी चर्चा करते हैं। आगे एक बार 1830 से 1820 डॉलर के रीजन को हो सकता है कि प्राइसेस टेस्ट करें, यानी डोमेस्टिक markets में एमसीएक्स पर करीबन 48,300, 48,400 तक हो सकता है करेक्शन का रूप देखने मिले, आ, क्योंकि ब्रेकआउट होने के बाद एक बार प्राइसेस you know जो सपोर्ट है वो लेने आती हैं, लेकिन उसके बाद ऐसा लगता है कि 1900 डॉलर यानी 1910 डॉलर से 1915 डॉलर तक जाने की उम्मीद दिखाई दे रही है जहां तक स्पॉट gold का सवाल है। वहीं पर पचास हज़ार का जो आंकड़ा है वो डोमेस्टिक मार्केट में एमसीएक्स पर पार होने की संभावना दिखाई दे रही है। पचास हज़ार एक सौ से पचास हज़ार दो सौ तक जो प्राइसेस हैं वो जा सकती हैं। तो फिलहाल जो भी डिप मिले एक आकर्षक आकर्षक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह लिया जा सकता है और दिसंबर जो मंथ है वो एंड होते होते हमें दिखेगा कि पचास हज़ार का भी जो लेवल है वो पार हो चुका है और हो सकता है कि जो ईयर एंड है यानी कैलेंडर ईयर एंड है जनवरी से दिसंबर वो पचास हज़ार के ऊपर प्राइसेस देने में कामयाब हो। वहीं चांदी में भी अड़सठ हज़ार पाँच सौ का एक टारगेट है जो इमीडिएट तौर पर लिया जा सकता है। ट्वेंटी सिक्स डॉलर्स के करीब इमीडिएट तौर पर एक लेवल है जो चांदी टेस्ट कर सकती है। यहाँ पर भी अगर सड़सठ हज़ार के करीब दाम मिले तो वहाँ पर बाइंग पोजीशन बनाई जा सकती है और सिक्सटी फाइव थाउजेंड के नीचे का एक स्टॉप लेकर sixty eight thousand five hundred के करीब के टारगेट लिए जा सकते हैं, यानी अड़सठ हज़ार पाँच सौ का एक short to medium term target लेके चला जा सकता है। अब रुक करते हैं कि basemetals में क्या रुझान रहा। तो basemetals में काफ़ी मिला जुला कारोबार था, क्योंकि हमने देखा कि कॉपर 745 और 730 के बीच में काफ़ी चॉपिनेस दिखा रहा था, लेकिन जो हफ्ते का एंड आते आते हमने देखा कि 745 के आसपास ही क्लोज दिया है, यानी अपने सप्ताह के हाईएस्ट लेवल्स के आसपास ही क्लोज दिया और ऐसा लगता है कि कॉपर इस रैली को और एक्सटेंड कर पाएगा और अपसाइड में हमें 755 से 760 तक के लेवल आने वाले एक से दो हफ्तों में देखने मिल पाएंगे। वहीं जिंक में हमने काफ़ी एक फ्लैटिश से कारोबार होते हुए देखा, 277 के करीब की क्लोजिंग आई है, लेकिन ऐसा लगता है कि यहाँ से डाउनसाइड लिमिटेड है, 274 से ज़्यादा नीचे price सस्टेन होते हुए नहीं दिखती और हो सकता है 281 से 282 तक के लेवल हमें आने वाले कुछ सेशंस में देखने मिले। निकल में भी एक बढ़िया शॉर्ट कवरिंग मूव देखने मिली, जहां पर प्राइसेस 1460 से 1540 तक जाते हुए दिखे और वहीं पर कहीं ना कहीं क्लोजिंग देने में कामयाब हुए हैं। ऐसा लगता है कि ये जो शॉर्ट कवरिंग है या तेज़ी है ये 1565 से 1570 तक जाने में कामयाब हो सकती है। वहीं एल्यूमिनियम में भी 203 तक के लेवल देख चुके हैं और जो क्लोजिंग दी है वो 214 के ऊपर दी है। तो एक दो सौ अट्ठावन से जो कंटिन्यूस सेलिंग आई है, ऐसा लगता है कि उसकी शॉर्ट कवरिंग यानी जिन्होंने बिकवाली की थी वो अपने शॉर्ट पोजीशंस कवर कर रहे हैं और ये जो तेज़ी है या शॉर्ट कवरिंग है ये 221 से 222 तक प्राइजेस को लेके जा सकती है। हालांकि इसमें हो सकता है कि एक हफ्ता या 10 दिन का समय लग सकता है। तो पूरे ही basemetals कॉम्प्लेक्स में कहीं ना कहीं एक शॉर्ट कवरिंग या तेज़ी का रुझान रहने की उम्मीद दिखाई दे रही है। लास्टली कवर करेंगे कि जो एनर्जी कॉम्प्लेक्स है उसमें क्या रुझान रहा। तो दोनों ही काउंटर्स यानी कच्चा तेल और नेचुरल गैस में हमने गिरावट का रुख आते हुए देखा। कच्चे तेल ने 6000 के ऊपर जस्ट दस रुपये ऊपर क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है और वहीं जो नेचुरल गैस है वो 360 के आसपास क्लोजिंग दे पाई।
ऐसा लगता है कि जो शॉर्ट टर्म व्यू है वो करेक्शन की तरफ रहेगा। कच्चा तेल भी हमने हालांकि देखा कि 5900 के करीब से एक उछाल देखने मिला, लेकिन जो अपसाइड है वो भी फ़िलहाल लिमिटेड लगता है। तो एक दायरे में कारोबार होगा और ये दायरा जो है थोड़ा सा निचला दायरा रह सकता है 6150 से लेकर 5850 का। तो ऊपरी स्तरों पे हमें रेजिस्टेंस फेस होता हुआ दिखेगा, ऐसा मेरा मानना है। और डाउन साइड में 5850 का एक न्यू रिसेंट लो दिखाई दे सकता है। वहीं नेचुरल गैस में 380 से 385 की जो एक लेवल थी जो पहले सपोर्ट की तरह एक्ट करती थी, वो अभी एक रेजिस्टेंस है और वहाँ पर उसके काफ़ी करीब जाने के बाद हमने price को दोबारा गिरते हुए देखा और सप्ताह के निचले स्तरों के आसपास ही क्लोज दी है, क्योंकि 350 के करीब के लोज थे, लेकिन क्लोजिंग भी जो है वो बहुत अच्छी नहीं आई है। इन्वेंट्री में हमने अच्छा खासा एक बिल्डअप आते हुए देखा है जो यूएस की इन्वेंट्रीज है। तो ऐसा लगता है कि फ़िलहाल मॉडरेट सीज़न है, बहुत ही ज़्यादा ठंड नहीं होने के कारण यूएस में फ़िलहाल डिमांड जो है वो रीज़नेबल है और दाम क्योंकि ऊपरी स्तरों के आसपास है तो वहाँ से एक करेक्शन आती हुई दिखती है। और ये जो फॉल है ये हो सकता है कि 345 से 342 तक एक्सटेंड होता हुआ दिखेगा, यानी कुछ सेशंस और हमें नरमी का दौर दिख सकता है प्राइजेस में और उसके बाद आ, हो सकता है कि 340 से 42 के रीजन में हमें प्राइजेस जो है दोबारा सपोर्ट लेते हुए देखें। लेकिन फ़िलहाल कच्चे तेल और नेचुरल गैस दोनों में ही जो रुझान है वो नीचे की तरफ दिखता है, यानी सेलोन रैलीज की एक रणनीति अपना के चलना चाहिए। इतना ज़रूर कहूँगा कि कच्चे तेल में जो डाउनसाइड होगा वो भी लिमिटेड होगा, बहुत ही ज़्यादा गहरा डाउनसाइड नहीं है। करंट लेवल से करीबन ढाई से तीन फीसदी के बाद मुझे लगता है कि दाम स्टेबल हो सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा आने वाले सप्ताह में आ, क्या रुझान रह सकता है नॉन agri कमोडिटीज़ में। धन्यवाद।